आपके पास Redmi का twelve five G mobile है, उसे आप अपडेट कैसे करेंगे, उसमें आप सॉफ्टवेयर को अपडेट कैसे कर सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, अगर मिला है तो उसे आप अपडेट कैसे करेंगे, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग का एक ऐप होता है, उसमें आपको इस तरीके से शो हो रहा होगा। यहाँ पे एक इस तरीके से रेड कलर का, ठीक है, वन, ठीक है, इस तरीके से यहाँ शो नहीं हो रहा है तो आप नोटिफि इस तरीके से नोटिफिकेशन पैनल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपडेट are available इस तरीके से शो हो जाएगा। यहाँ पर भी शो नहीं हो रहा है तो आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर ही आपको शो हो जाएगा अबाउट फ़ोन के अंदर यहाँ पे अपडेट का एक ऑप्शन, ये देख सकते हैं। तो आपको इसे अपडेट कैसे करना है, कैसे भी कर लीजिए, चाहे यहाँ पे क्लिक करके कर लीजिए, चाहे यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से सीधा कर लीजिए, यहाँ पे दिख जाएगा। तो अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे, एम आई you आई इस तरीके से ये देख सकते हैं आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो भी अपडेट होगा, जितनी एम बी का होगा, यहाँ पे one eight two M B का है, इस तरीके से शो हो रहा है। आपका इससे ज़्यादा होगा तो यहाँ शो हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको डाउनलोड अपडेट पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना है। ये देख सकते हैं अपडेट होना शुरू हो चुका है। फिर यहाँ पे आपको अपडेटिंग इस तरीके से मिल जाएगा, तो इसे आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है, ठीक है। अपडेटिंग होगा अब ये डाउनलोड होने के बाद आपका। फिर यहाँ पे एक और ऑप्शन खुल जाएगा, चालीस परसेंट इस तरीके से हो जाएगा, ये भी आपको अपडेट करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट स्टेप आएगा रीबूट now, इस तरीके से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीबूट now करना है। तो जैसे आप रीबूट now करेंगे आपका फ़ोन इस तरीके से बंद होगा और यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, ठीक है। ये देख सकते हैं ऑन भी हो रहा है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक सेटअप होगा। ये देख सकते हैं फ़ोन ऑटोमेटिक ऑन हो गया है। अब आपको इस तरीके से इसे ओपन करना है, ये देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो कुछ भी चेंजेस हुए होंगे, आप फ़ोन जब चलाएंगे तो आपको वो चेंजेस दिखेंगे, ठीक है।